दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Corel Draw 2024 के File Menu के बारे में। आज की इस video में हम आपको File Menu के सभी option के बारे में एक एक करके इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। आज हम आपको प्रैक्टिकल तरीके से समझाने वाले हैं कि आप किस तरीके से File Menu के सभी option का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हम कंपैरिजन करें Corel Draw 2021 की 2024 से, तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं की गई है। कुछ ऑप्शंस को यहाँ पर अपग्रेड कर दिया गया है और कुछ फीचर्स को यहाँ पर अलग करके उन्हें सेपरेट कर दिया गया है। बट Corel Draw 2024 के अंदर कुछ लेटेस्ट अपग्रेड हुए हैं पेजेस को लेकर के, और भी बहुत सारे फीचर्स को थोड़ा बहुत यहाँ पर चेंज किया गया है। तो दोस्तों, आज की इस video में हम आपको Corel 2024 के File Menu के सभी ऑप्शंस के बारे में डीपली इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे तो आप अच्छी तरीके से इसको समझ नहीं पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने Corel यहाँ पर ओपन किया हुआ है। File Menu पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो सबसे पहला option आपको यहाँ पर दिखाई देता है वो यहाँ पर न्यू का है। न्यू का मतलब है हम यहाँ पर अपना एक नया पेज ओपन करना चाहते हैं, तो यहाँ से हम इस वाले option पर क्लिक करेंगे, या तो फिर आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ एन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कंट्रोल एन न्यू पेज लेने की शॉर्टकट की है। तो यहाँ पर हम न्यू वाले option पर क्लिक करेंगे। न्यू पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर काफी सारे पेजेस के फॉर्मेट्स यहाँ पे आपको दिखाई दे जाते हैं। आप अपने हिसाब से जिस भी साइज का आप यहाँ पर पेज लेना चाहें उस पेज को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों राइट साइड में आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको फाइल टाइप यहाँ पर दिखाई देगा, जिसमें आप अपने साइज को अपने हिसाब से यहाँ पर सेट कर सकते हैं। जैसे अगर आपको कोई लार्जेस्ट पेज साइज चाहिए तो आप इस वाले option पे क्लिक कर सकते हैं, स्मॉलेस्ट पेज साइज चाहिए तो आप इस वाले option पे क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मोस्ट रिसेंटली यूजेस फाइल पर अगर आप क्लिक करेंगे तो रिसेंटली हमने जो भी पेजेस यहाँ पर यूज किए होंगे वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे। तो फिलहाल हम यहाँ पर पेज टाइप को ही रखते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और option दिखाई देता है कस्टम का, प्रिंट का, वेब डिवाइस और सोशल मीडिया का। यानी आप जिस भी साइज का यहाँ पर पेज लेना चाहते हैं केवल उस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर सोशल पर क्लिक करते हैं। जैसे हम सोशल पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहला आपको कस्टम का पेज आपको दिखाई दे रहा है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर हाइट और विड्थ का डायमेंशन देकर के पेज का साइज सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको फेसबुक कवर पेज का साइज आपको यहाँ पर मिल जाता है, फेसबुक पोस्ट का साइज आपको यहाँ पर मिल जाता है, फेसबुक ऐप का साइज आपको यहाँ पर मिल जाता है। उसी तरह से इंस्टाग्राम पोस्ट वगैरह के आपको बहुत सारे साइजेस यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से आप इसमें से अपने हिसाब से जो भी साइज लेना चाहें अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको डिवाइस के भी काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। जैसे आईफोन का आप यहाँ पर देख सकते हैं, आईफोन का साइज भी आपको मिल जाता है, मैकबुक प्रो का भी आपको यहाँ पर साइज मिल जाता है, मैकबुक प्रो 15 का भी साइज आपको यहाँ पर मिल जाता है, 14 का भी आपको यहाँ पर साइज मिल जाता है। तो आप अपने हिसाब से जो भी साइज यहाँ पर लेना चाहें वो यहाँ पर पहले से ही बना हुआ है, आपको केवल इस पर क्लिक करना होगा और यहाँ ओके वाले बटन पे क्लिक करना होगा, वही साइज आपके सामने यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा।
तो फिलहाल हम यहाँ पर वापस से इसे ऑल पेजेस को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर कॉरल का जो डिफॉल्ट साइज है हम उसी साइज को यहाँ पर सिलेक्ट करने वाले हैं। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर हाइट और विड्थ की डायमेंशन है, अगर आप चाहें तो आप अपने हिसाब से इसे यहाँ पर चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको काफी सारी यूनिट्स मिल जाती हैं जिसके हिसाब से आप इसे इंचेस, मिलीमीटर, पिक्सल या पॉइंट्स में यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसे बाय डिफॉल्ट मिलीमीटर ही रहने देते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आप रेजोल्यूशन दे सकते हैं, 300 DPI आपको यहाँ पर मिलता है। तो मोस्टली ये बाय डिफॉल्ट 300 DPI पर ही सेट होता है। आप अपने हिसाब से इसको कम या ज्यादा कर सकते हैं, बट मैं आपको सजेशन दूंगा कि आपको इसको 300 DPI ही रखते हुए आगे बढ़ना है। यहाँ पर आप अपने ओरिएंटेशन को चेंज कर सकते हैं, पेज का साइज, लैंडस्केप या फिर पोर्ट्रेट आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं। इतना करने के बाद नीचे भी आप देख सकते हैं आपको लेआउट्स के काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसमें आप पेपर साइज भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ए फोर पेपर या और भी कोई साइज आपको पेपर चाहिए, लीगल पेपर वगैरह आप यहाँ पर डायरेक्टली सेट कर सकते हैं। इसके अलावा एनवलप, लेटर, बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। डायरेक्टली आप इस पर क्लिक करके अपने पेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर कलर्स के भी ऑप्शन मिल जाते हैं। आप यहाँ से चाहें तो अपने कलर्स को यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं। जिस भी कलर में आप अपने डॉक्यूमेंट को क्रिएट करना चाहते हैं उस कलर फॉर्मेट को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इन सभी चीजों को हम यहाँ पर बाय डिफॉल्ट रहने देते हैं और यहाँ पर हम ओके वाले बटन पे क्लिक करते हैं। दोस्तों इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने एक पेज ओपन होकर के आ चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पेपर का साइज ए फोर है और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं उसका डायमेंशन हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और अगर आप यहाँ पे चाहें तो उसकी ओरिएंटेशन को यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, लैंडस्केप या फिर पोर्ट्रेट में डायरेक्टली यहाँ से क्लिक करते हुए। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर पेजेस का ऑप्शन दिखाई देता है। यहाँ पर क्लिक करते ही आपको ऑल पेजेस यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे, यानी कि अगर आपने और भी पेजेस यहाँ पर एक साथ इंसर्ट कर रखे हैं तो वो सभी पेजेस आपको यहाँ पर दिखाई दे जाते हैं। यूनिट्स आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको दिखाई देता है। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं नोट डिस्टेंस भी आपको यहाँ पर मिलता है, आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन मिलता है डुप्लीकेट डिस्टेंस का, तो उसको भी आप यहाँ पर अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने पेपर के साइज को यहाँ पर सेट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप पेपर साइज खुद से सेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको केवल अपने साइज को डालना होगा। जैसे 210 की जगह पर हम डाल देते हैं केवल 200 और यहाँ पर 297 की जगह पर हम केवल डाल देते हैं 200। तो हम 200 बाई 200 मिलीमीटर्स का यहाँ पर साइज चाहते हैं पेज का। इसको डालते हुए जैसे हम यहाँ पर एंटर की प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वही साइज हमारा यहाँ पर कस्टमाइज हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपने पेज के साइज को यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं। इसके अलावा अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन मिलता है न्यू फ्रॉम टेम्पलेट्स का। दोस्तों इस वाले ऑप्शन पे जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो Corel Draw में बहुत सारे टेम्पलेट्स हमें यहाँ पर देता है कि इसमें से आप किसी भी टेम्पलेट को सिलेक्ट करके अपना डिजाइन यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ब्राउचर्स का ऑप्शन मिलता है, ऑल कैटेगरीज का ऑप्शन मिलता है। तो ऑल कैटेगरीज में आप देख सकते हैं आपके ब्राउचर से लेकर के पैम्पलेट से लेकर के बहुत सारे डिजाइन आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। जिस भी डिजाइन को आप यहाँ पर यूज करना चाहते हैं उस डिजाइन पर केवल आपको क्लिक करना होगा और ओपन करना होगा। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को यूज करना चाहते हैं, इसको हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर एक डिजाइन ओपन हो चुका है ए फोर साइज के अंदर। और उसके बाद जैसे हम यहाँ पर ओपन वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें यहाँ पर तीन फॉन्ट मिसिंग यहाँ पर बता रहा है, यानी कि ये तीन फॉन्ट है जो यहाँ पर मिसिंग है, आपको इसे इंस्टॉल करना होगा। अगर आप इसे इंस्टॉल नहीं करना चाहते, इसको अपने हिसाब से कस्टमाइज करना चाहते हैं, तो नीचे की तरफ आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है temporary maintain original font with saving file. इस वाले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों ओके वाले बटन पे क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो फॉन्ट था वो यहाँ पर मेंटेन हो चुका है और इसके बाद आप यहाँ पर अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। इसमें जो भी चेंजेस करना चाहें, जो भी कलर चेंजेस करना चाहें, आप अपने हिसाब से इसके अंदर चेंजेस करके इसको अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर Corel Draw हमें कुछ बने बनाए टेम्पलेट्स देता है जिसकी मदद से हम अपने ब्राउचर्स को, कोई भी स्टिकर को, कोई भी एनवलप को या फिर किसी तरीके का कोई लोगो हम यहाँ पर आसानी से डिजाइन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है ओपन का। ओपन का मतलब है कि अगर आपने पहले से ही कोई फाइल यहाँ पर Corel Draw की बना रखी है और आप उसे ओपन करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इस ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपकी फाइल जहां पर भी रखी हुई है उस फाइल को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी एक फाइल है जो कि हमने Corel Draw में यहाँ पर पहले से बनाई हुई है। इसको सेलेक्ट करते हुए जैसे हम यहाँ पर ओपन वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी ये फाइल यहाँ पर ओपन हो चुकी है और उसके बाद हम इसके अंदर कोई भी एडिटिंग आसानी से कर सकते हैं। तो किसी भी फाइल को आपको ओपन करने के लिए आपको ओपन वाले ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल करना होता है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है ओपन फ्रॉम क्लाउड्स का। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ये थोड़ा सा डार्क्स में दिखाई दे रहा है और ये अभी वर्किंग में नहीं है। इसका मतलब ये है कि अभी तक हमने Corel Draw को यहाँ पर लॉगिन नहीं किया हुआ है, जिसकी वजह से हमें ओपन फ्रॉम क्लाउड्स और यहाँ पर आप देख सकते हैं सेव टू क्लाउड, ये दोनों ही ऑप्शन यहाँ पर अभी ऑफ किए जा चुके हैं। अब इसका यूज क्या होता है मैं आपको एक बार ये क्लियर कर देता हूं। दोस्तों ओपन फ्रॉम क्लाउड्स का मतलब ये होता है कि अगर आपने अपने Corel Draw को लॉगिन कर रखा है परचेज करने के बाद और उसके बाद आप अपने डिजाइन को क्लाउड पर सेव करना चाहते हैं, यानी Corel Draw का खुद का अपना क्लाउड होता है जिसमें आपका कोई भी डिजाइन, कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर सेव हो जाता है। और उसके बाद मान लीजिए अगर आपका Corel Draw क्रैश हो जाता है या फिर किसी तरीके की कोई इशू आ जाता है तो उस केस में जिस भी सिस्टम में आप अपने Corel Draw को लॉगिन करेंगे वहां पर आप अपने सभी डिजाइन को आसानी से ओपन क्लाउड्स की मदद से यहाँ से उसे एक्सेस कर सकते हैं। दोस्तों पहले के टाइम पे क्या होता था कि जब भी हमने Corel Draw में कोई भी डिजाइन बनाया हुआ है तो उसे हमें सेफली संभाल के रखना होता था। अगर हमारी हार्ड डिस्क क्रैश हो जाती थी तो हमारा पूरा का पूरा मेहनत यहाँ पर खराब हो जाता था। बट आज की डेट में क्लाउडिंग सिस्टम है तो सभी सॉफ्टवेयर मोस्टली क्लाउड बेस हो रहे हैं। तो ये क्या करते हैं, ये आपको एक स्पेस दे देते हैं और स्पेस के अंदर आप अपने सभी डॉक्यूमेंट को सेव करके रख सकते हैं और जहां से भी चाहें आप आसानी से उसे एक्सेस कर सकते हैं। तो आपका डेटा डिलीट होने का जो चांस था वो काफी हद तक खत्म हो चुका है इस ऑप्शन की मदद से। तो इसलिए आप इस ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर मिलता है ओपन रिसेंट का। दोस्तों ओपन रिसेंट का इस्तेमाल किया जाता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर रिसेंटली फाइल्स यहाँ पर दिखाई देगी। जो भी फाइल हमने यहाँ पर पहले बना करके ओपन कर रखी है वो फाइल हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर डेस्कटॉप पर एक फाइल बना के रखी हुई है जिसको मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। यानी हम कह सकते हैं यहाँ पर हमें रिसेंट हिस्ट्री दिखाता है कि जितनी भी फाइल्स हमने यहाँ पर रिसेंटली यूज की हैं वो फाइल्स की हिस्ट्री हमें यहाँ पर दिखाई देती है। हम डायरेक्टली जाकर के इस पर क्लिक करके उस फाइल को यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फाइल हमने अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर बना के सेव की थी, यानी हमने इसको ओपन किया था। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन और मिलता है क्लोज का। दोस्तों क्लोज का मतलब होता है जो रिसेंटली आपके पास अभी पेज है उसको आप यहाँ पर क्लोज करना चाहते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने पेज वन, पेज टू, पेज थ्री और पेज फोर, चार पेजेस हमने यहाँ पर ओपन किए हुए हैं। तो रिसेंटली आपने जो भी पेज यहाँ पर सेलेक्ट कर रखा है ये उस पेज को यहाँ से क्लोज कर देगा। तो मैं आपको एक बार इसे करके दिखाता हूँ। हम फाइल पर जाएंगे और यहाँ पर क्लोज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों क्लोज ऑप्शन पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं corel draw आपसे यहाँ पर पूछ रहा है कि क्या आप अपनी फाइल को यहाँ पर सेव करना चाहते हैं, जो भी आपने इसमें चेंजेस की है, या फिर आप उसे सेव नहीं करना चाहते, या फिर आप इसे कैंसिल करना चाहते हैं, यानी आप इसमें कुछ भी चेंजेस नहीं करना चाहते तो उसके लिए आप इसे कैंसिल कर सकते हैं। यहाँ पर हम चाहते हैं कि भाई हमने जो भी फाइल में चेंजेस की है उसमें कोई भी चेंजेस ना हो, तो हम यहाँ पर नो पे क्लिक करते हुए इसको यहाँ से हटा देंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी वो फाइल यहाँ से हट चुकी है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको दूसरा जो ऑप्शन मिलता है वो मिलता है क्लोज ऑल का। दोस्तों क्लोज ऑल पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जितनी भी फाइल्स यहाँ पर आपने ओपन कर रखी है आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हमारे पास यहाँ पर तीन फाइल्स यहाँ पर ओपन है। हम तीनों की तीनों फाइल्स को यहाँ पर एक साथ क्लोज करना चाहते हैं, हम एक एक करके इसे क्लोज नहीं करना चाहते, तो हम इस वाले ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों क्लोज ऑल ऑप्शन पर जाकर के जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वही इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पर फिर से रिप्रेजेंट कर रही है। तो हम यहाँ पर नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर इन तीनों फाइल को यहाँ से हटा देते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सभी पेजेस यहाँ से हट चुके हैं। इसके बाद हम वापस से फाइल पर जा करके न्यू पे क्लिक करके एक नए पेज को यहाँ पर इंसर्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने एक नया पेज वापस से इंसर्ट कर लिया है और उसके बाद हम बढ़ते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है सेव का, जो कि अभी यहाँ पर हाइड है। दोस्तों ये ऑप्शन तब काम करेगा जब आपके पेज पर कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पर आप क्रिएट करेंगे। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया और इसे कोई कलर फिल कर दिया। उसके बाद आप इस फाइल वाले ऑप्शन पे जाकर के आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो सेव का ऑप्शन है वो यहाँ पर हाईलाइट हो गया। दोस्तों सेव का मतलब होता है कि आप अपनी फाइल को यहाँ पर आपने डिजाइन कर लिया है और उसके बाद आप इसे यहाँ पर सेव करके रखना चाहते हैं, तो सेव वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप इस फाइल को जो भी नाम देना चाहें वो नाम दे करके इसको आसानी से सेव कर सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर इसको फाइल का नाम दे दिया टू और यहाँ पर इसे कर दिया हमने सेव। दोस्तों सेव करते ही हमारी ये फाइल यहाँ पर सेव हो चुकी है। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देता है सेव एज का। तो दोस्तों सेव और सेव एज हमारे काफी ज्यादा इस्तेमाल की चीज है। सबसे पहले हमने आपको सेव के बारे में बता दिया कि आपने कोई भी फाइल यहाँ पर बनाई और उसको आप आसानी से इसमें सेव कर सकते हैं। फाइल ऑप्शन पर क्लिक करते हुए जैसे हम सेव एज वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप अपनी फाइल में कोई एडिटिंग करके इसको सेव करके रख सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने इस फाइल को सेलेक्ट किया और इसमें कोई एक्स्ट्रा एडिटिंग हमने यहाँ पर कर दी और करने के बाद इसी फाइल को हम यहाँ पर सेव करके रखना चाहते हैं, बट हम चाहते हैं कि जो हमारी पिछली फाइल है उसमें इसका कोई भी इफेक्ट ना पड़े, तो उसके लिए आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं सेव एस का। सेव एस पे क्लिक करेंगे। सेव एस पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर फाइल का कोई भी नाम दे दीजिए, जैसे हमने यहाँ पर नाम दे दिया ट्रिपल फाइव और यहाँ पर इसे कर दिया हमने सेव। दोस्तों सेव करते ही हमारी जो फाइल है यहाँ पर ट्रिपल फाइव के नाम से सेव हो चुकी है और जो हमारी पिछली फाइल थी उसमें इसका कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। कंट्रोल ओ की मदद से मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं टू के नाम से हमारी पहले की फाइल सेव थी और यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रिपल फाइव के नाम से हमने यहाँ पर दूसरी फाइल यहाँ पर सेव कर दी है। अब दोस्तों इसका इस्तेमाल तब किया जाता है जब मान लीजिए आपने कोई ऐसा टेम्पलेट ओपन किया या कोई ऐसा डिजाइन ओपन किया जिसमें आपको कुछ थोड़ी बहुत चेंजेस करके किसी को भेजनी है, बट आप ये नहीं चाहते हैं कि आपकी जो ओरिजिनल फाइल है उसके अंदर इसका कोई भी इफेक्ट पड़े, तो उस केस में आप सेव एज का इस्तेमाल करके अपनी डुप्लीकेट फाइल को यहाँ पर बना सकते हैं और इसे किसी को भी आसानी से भेज सकते हैं। इसके बाद बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ। दोबारा अगर आपने इस फाइल को ओपन किया और ओपन करने के बाद आप इसमें कोई भी एडिटिंग कर देते हैं, जैसे मान लीजिए हमने इसका कलर चेंज कर दिया और उसके बाद हमने यहाँ पर इस फाइल के साथ छेड़खानी कर दी, इसके अंदर हमने बहुत सारी चेंजेस यहाँ पर कर दी है। चेंजेस करने के बाद मान लीजिए अब हम चाहते हैं कि हमारी जो फाइल है वो वापस से यहाँ से रिवर्ट हो जाए, यानी जहां तक हमारी फाइल सेव थी वहां तक फाइल हमारी ये रिवर्ट हो जाए। दोस्तों रिवर्ट ऑप्शन तभी काम करता है जब आपकी फाइल यहाँ पर पहले से सेव होती है। अब अगर आप यहाँ पर कंट्रोल जेड का इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पर बहुत टाइम लग जाएगा और उसकी भी अपनी एक लिमिट होती है, उससे ज्यादा वो कंट्रोल जेड यानी बैक नहीं आता, यानी अंडो नहीं होता। तो रिवर्ट का फायदा ये होता है कि आप यहाँ से एक बार में जितने भी स्टेप्स आपने यहाँ पर इसके अंदर छेड़े हैं वो सब एक बार में यहाँ से रिवर्ट हो जाता है। यानी जैसे हम रिवर्ट वाले ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन दे रहा है, आपको यहाँ पर केवल ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने अपनी फाइल में जो भी यहाँ पर चेंजेस की थी वो सब एक बार में यहाँ पर रिवर्ट हो चुकी है। यानी जैसे मान लीजिए आपने कोई ऐसा डिजाइन बनाया और डिजाइन बनाने के बाद आपने उसमें कुछ एक्स्ट्रा एडिटिंग कर दी और अब आपको ये नहीं लगता कि भाई जो भी आपने एक्स्ट्रा एडिटिंग करी है वो आपको एक बार में हटानी है, जैसी फाइल आपकी पहले थी वही ज्यादा बेटर लग रही थी, तो आप यहाँ पर रिवर्ट ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा हम बढ़ते हैं अपने अगले ऑप्शन की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर एक्वायर इमेज का हमें ऑप्शन यहाँ पर मिलता है। दोस्तों एक्वायर इमेज का ऑप्शन में यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलते हैं, जिसमें आप सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है सिलेक्ट ट्विन सोर्स। मैं थोड़ा सा इसको जूम करके आपको दिखा देना चाहूंगा। यहाँ पर लिखा हुआ है सिलेक्ट ट्विन सोर्स। अब सबसे पहले हम समझते हैं कि एक्वायर इमेज आखिर काम क्या करता है। दोस्तों एक्वायर इमेज का इस्तेमाल किया जाता है स्कैनिंग पर्पस के लिए। अगर आपके प्रिंटर में कोई भी डॉक्यूमेंट है जिसे आप स्कैन करके Corel Draw में डायरेक्टली इंपोर्ट करना चाहते हैं तो उस केस में इन ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलता है सिलेक्ट ट्विन सोर्स का। इसका मतलब यह है कि अगर आपके पास यहाँ पर एक से अधिक प्रिंटर है तो आप यहाँ पर इस ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने उस प्रिंटर को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं जिससे आप यहाँ पर स्कैनिंग करना चाहते हैं। दूसरा ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर हाईलाइट हो रहा है जो कि है सिलेक्ट विया सोर्स। दोस्तों हमारे केस में केवल यहाँ पर एक ही प्रिंटर है जो कि हमने यहाँ से इंटरनेट से कनेक्ट किया हुआ है, तो इसलिए आप यहाँ पर देख सकते हैं सिलेक्ट विया सोर्स हमारा यहाँ पर हाईलाइट है।
इस वाले ऑप्शन पे जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो भी स्कैनर यहाँ पर अटैच होगा वो हमें यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। हम यहाँ पर इसे ओके बटन पे क्लिक कर देंगे, यानी इसे यहाँ से कनेक्ट कर लेंगे। कनेक्ट करने के बाद अगर हम इसे स्कैन करना चाहते हैं तो यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर तीसरा ऑप्शन हमें यहाँ पर मिलता है एक्वायर का। हम इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों इस ऑप्शन पे क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं न्यू स्कैन के नाम से आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल का सेटअप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके अलावा कलर मैनेजमेंट या फोटो टाइप भी आप यहाँ पर अपने हिसाब से पीएनजी या टिफ जो भी सेलेक्ट करना चाहें कर सकते हैं। रेजोल्यूशन आप यहाँ पर देख सकते हैं 200 डीपीआई हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और उसके बाद यहाँ पर ब्राइटनेस और कंट्रास्ट को भी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलता है स्कैन का एक बटन। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी स्कैनिंग यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। और स्कैनिंग कंप्लीट होने के बाद हमारा जो भी डॉक्यूमेंट होगा वो स्कैन होकर के हमारे corel draw में हमें यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा स्कैन डॉक्यूमेंट यहाँ पर आ चुका है। इस एरो की मदद से जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट अपने स्कैनर में रखा था वो यहाँ पर हमें दिखाई दे जा रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप स्कैनर की मदद से कोई भी डॉक्यूमेंट आसानी से corel draw में इंपोर्ट कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आता है वो है इंपोर्ट का। दोस्तों इंपोर्ट का मतलब होता है इंपोर्ट की मदद से आप किसी भी तरह की कोई भी जेपीजी फाइल, पीडीएफ फाइल आसानी से इसमें इंपोर्ट कर सकते हैं। इसके बारे में मैं डिटेल वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के सभी ऑप्शंस के बारे में, जिसमें import, export, export for office, web, WordPress, इसके अलावा एक्सपोर्ट फॉर डॉकर्स, जिसके अंदर add selection, add current page, all pages, इन सभी चीजों के बारे में मैं एक सेपरेट वीडियो बना चुका हूं जिसे मैंने काफी ज्यादा डीपली वे में समझाया हुआ है। अगर मैं इन सभी ऑप्शंस को यहाँ पर डीपली समझाने लग जाऊंगा तो हमारी ये वीडियो बहुत ही ज्यादा लेंथी हो जाएगी, बहुत ही ज्यादा बड़ी हो जाएगी। मैं इसका आपको आई बटन पर लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाकर के इस वीडियो को देख सकते हैं और इसके सभी ऑप्शंस को एक एक करके समझ सकते हैं और उसका यूज भी समझ सकते हैं कि होता क्या है। मैं फिर भी आपको रफली तरीके से इसमें इसका इस्तेमाल बताने वाला हूं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इंपोर्ट वाले बटन पे जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आप जिस भी फाइल को, चाहे वो सीडीआर फाइल हो, पीडीएफ फाइल हो, जेपीजी फाइल हो, कोई भी फाइल हो, आप आसानी से इसे यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर जो वन नाम से सीडीआर फाइल बनाई थी, हम उसको यहाँ पर इंपोर्ट करना चाहते हैं। इस फाइल को सेलेक्ट करते ही जैसे हम यहाँ पर इंपोर्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको वही मार्क यहाँ पर फिर से दिखाई दे जाएगा। आपको केवल एक बार क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पर इंपोर्ट हो चुका है। इसी तरीके से आप किसी जेपीजी फाइल को, पीडीएफ या किसी भी एक्सटेंशन फाइल को आसानी से इसमें इंपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं एक्सपोर्ट का ऑप्शन आपको मिल जाता है। एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको काफी सारी एक्सटेंशन यहाँ पर मिल जाती हैं जिसमें आप इसे आसानी से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम इसे पीडीएफ में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर आप इसे जेपीजी में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं या पीएनजी में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप इस वाले ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर मान लीजिए जेपीजी को सेलेक्ट करते हुए इसे यहाँ पर जेपीजी में एक्सपोर्ट करने वाले हैं। जेपीजी को सेलेक्ट करते हुए हम यहाँ पर लोकेशन सेलेक्ट कर लेते हैं कि भाई हम इसे कहाँ पर एक्सपोर्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पर कैमरा नाम से हमने एक फोल्डर बनाया हुआ है, हम यहाँ पर इसे एक्सपोर्ट करने वाले हैं। इसको सेलेक्ट करते हुए जैसे हम यहाँ पर एक्सपोर्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं उसकी रेजोल्यूशन सेटिंग हमारे सामने यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगी। आप अपने हिसाब से इसमें से ऑप्शन को सेलेक्ट करते हुए कस्टमाइज करते हुए इसे यहाँ पर ओके कर देंगे तो हमारी वो फाइल यहाँ पर एक्सपोर्ट हो चुकी है। मैं आपको एक बार ओपन करके यहाँ पर दिखाना चाहूंगा। कंट्रोल ओ की मदद से हमने फाइल को यहाँ पर ओपन कर लिया है, डेस्कटॉप को सेलेक्ट किया, कैमरा वाले फोल्डर को ओपन किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी फाइल यहाँ पर एक्सपोर्ट हो चुकी है, जिसके एक्सटेंशन आप यहाँ पर देख सकते हैं डॉट जेपीजी हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो दोस्तों इस तरीके से आप एक्सपोर्ट ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं एक्सपोर्ट फॉर ऑफिस आपको यहाँ पर मिल जाता है, जिसमें आप इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं पीएनजी में, जीआईएफ फाइल में, या फिर डायरेक्टली आप इसे अपनी वेबसाइट पर यानी वर्डप्रेस पर डायरेक्टली इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक्सपोर्ट डॉकर का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आप अपनी फाइल को अलग अलग ऑब्जेक्ट के हिसाब से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। दूसरा ऐड करंट पेज, यानी अगर आपके पास बहुत सारे पेजेस हैं तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से पेजेस को ऐड करके जिन जिन पेजेस को आप यहाँ पर एक्सपोर्ट करना चाहते हैं उस पेज को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर अगर आप ऑल पेजेस को सेलेक्ट करेंगे तो आपने जितने भी पेजेस लिए हुए हैं सभी पेजेस एक बार में यहाँ पर एक्सपोर्ट किए जाएंगे और जो भी एक्सटेंशन आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे उस एक्सटेंशन के हिसाब से यहाँ पर इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी यहाँ पर एक्सटेंशन आपको दिखाई दे रही है। इसे सेलेक्ट करते हुए यहाँ से जैसे आप एक्सपोर्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके जितने भी पेजेस यहाँ पर होंगे वो सारे एक साथ यहाँ पर एक्सपोर्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों इसके बारे में मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, मैंने डिटेल वीडियो बनाई हुई है, मैं आपको आई बटन पर इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से इसे डिटेल में देख सकते हैं। अब इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर सेंड वाले ऑप्शन की। दोस्तों सेंड ऑप्शन पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है ब्लूटूथ डिवाइस का। आप अपने इस डॉक्यूमेंट को डायरेक्टली ब्लूटूथ डिवाइस से कहीं पर भी सेंड कर सकते हैं। जैसे हम इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं you must save document before sending, यानी सबसे पहले आपको अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पर सेव करना होगा, उसके बाद ही आप अपनी फाइल को यहाँ पर सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसे यस कर देते हैं। यस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा फोन यहाँ पर हमें दिखाई दे जाएगा, यानी जो भी ब्लूटूथ डिवाइस यहाँ पर ऑन होगा वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। उस डिवाइस को सेलेक्ट करते हुए आप यहाँ से नेक्स्ट करके अपनी फाइल को यहाँ पर कनेक्ट करके इसे आसानी से सेंड कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे सेंड नहीं करने वाले, हम इसे यहाँ से कैंसिल कर देते हैं। इसी तरीके से आपको काफी सारे ऑप्शन और मिल जाते हैं जिससे आप अपनी फाइल का यहाँ पर डेस्कटॉप पे एक शॉर्टकट आइकन भी क्रिएट कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट में डायरेक्टली इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं यानी सेव कर सकते हैं, मेल रिसिप्ट के हिसाब से आप इसे सेव कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर सेपरेट एक ऑप्शन मिल जाता है डायरेक्टली पब्लिश टू पीडीएफ का। इसके इस्तेमाल से आप अपनी फाइल को डायरेक्टली पीडीएफ में यहाँ पर एक्सपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर हमने फाइल को सेलेक्ट कर लिया, फोल्डर वही है, हम यहाँ पर फाइल का नाम दे देते हैं लाइक 123 पीडीएफ और उसके बाद यहाँ पर हम फाइल को यहाँ पर सेव कर देते हैं। सेव करते ही हमारी जो फाइल है यहाँ पर एक्सपोर्ट हो चुकी है पीडीएफ के अंदर। मैं आपको इसे एक बार ओपन करके दिखाना चाहूंगा। कंट्रोल ओ की मदद से हम अपनी फाइल को ओपन करते हैं, डेस्कटॉप को सिलेक्ट करते हुए कैमरा को ओपन करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं 123 पीडीएफ की फाइल हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। राइट क्लिक करते हुए हम यहाँ पर ओपन वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी फाइल यहाँ पर एक्सपोर्ट हो चुकी है। अब आप कहेंगे कि भाई हमारा ये जो डॉक्यूमेंट हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है बट हमने यहाँ पर एक रेक्टेंगल और बनाया था, वो हमें यहाँ पर दिखाई क्यों नहीं दे रहा। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा कि ये केवल उन्हीं चीजों को एक्सपोर्ट करता है जो इसके पेज पर यहाँ पर होते हैं। ये जो ऑब्जेक्ट था हमारा पेज से बाहर था, इसलिए इसने इसको एक्सपोर्ट नहीं किया, यानी इसको पीडीएफ में कन्वर्ट नहीं किया। यानी जो भी डॉक्यूमेंट का आप यहाँ पर प्रिंट लेना चाहते हैं या फिर आप उसका प्रिंट आउट देना चाहते हैं तो उस केस में आपको अपनी फाइल को पेज के अंदर ही रखना होगा और इसका मार्जिन अपने हिसाब से आपको सेट करना होगा, तभी जाकर के आपकी जो फाइल है वो सही तरीके से यहाँ पर प्रिंट होगी या फिर आप पीडीएफ में इसे आसानी से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है वो प्रिंट मर्ज का ऑप्शन मिलता है। दोस्तों प्रिंट मर्ज एक बहुत ही कमाल का ऑप्शन है जिसकी मदद से आप अपने बहुत ही हैवी काम को ईजी वे में कर सकते हैं। दोस्तों प्रिंट मर्ज का इस्तेमाल किया जाता है कि अगर आप कोई हज़ार आई कार्ड क्रिएट कर रहे हैं और आपको एक्सेल शीट में वो सारा डेटा टाइप करके दिया हुआ है तो आप हज़ार आई कार्ड एक चुटकियों में बना सकते हैं एक्सेल शीट से उस डेटा को यहाँ से इंपोर्ट करके। इसके बारे में भी मैंने सेपरेट वीडियो यहाँ पर बनाई हुई है। दोस्तों इन दोनों ही वीडियोस को मैं आपको लिंक के आई बटन पे आपको प्रोवाइड करूंगा। अगर मैं इन ऑप्शंस को यहाँ पर बताने लगता हूँ तो ये वीडियो बहुत ही ज्यादा बड़ी हो जाएगी, इसलिए मैं इस ऑप्शन को यहाँ पर स्किप कर रहा हूँ। मैं आई बटन पर इसका लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप वहां से इसको जाकर के देख सकते हैं। बहुत ही कमाल का फीचर है। इसके बाद हम बात कर सकते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो प्रिंट का है। प्रिंट वाले ऑप्शन पे जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा प्रिंटर यहाँ पर हमें दिखाई दे जाएगा। हमने यहाँ पर दो प्रिंटर यहाँ पर लगाए हुए हैं जिसमें हम देख सकते हैं एल एट जीरो फाइव जीरो और एच पी का हमें प्रिंटर यहाँ पर दिखाई देता है। जिस भी प्रिंटर से हम इसे प्रिंट करना चाहते हैं उस प्रिंटर को यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना होगा और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको नंबर ऑफ कॉपीज का ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ पर कितनी कॉपीज इसकी प्रिंट करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको कलर्स वगैरह के ऑप्शन या सेटिंग्स आपको यहाँ पर मिल जाती है। आप अपने हिसाब से अपने प्रिंट की सेटिंग यहाँ पर कर सकते हैं और डायरेक्टली आप प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसका प्रिंट आउट यहाँ पर निकाल सकते हैं। तो फिलहाल हम इसका प्रिंट आउट नहीं निकालने वाले हैं। हम नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट ऑप्शन हमें यहाँ पर दिखाई देता है प्रिंट प्रीव्यू का। तो प्रिंट प्रीव्यू पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने प्रिंट प्रीव्यू हमें दिखाई दे रहा है कि हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो प्रिंट होने के बाद किस तरीके से हमें दिखाई देगा। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको डॉट डॉट में यहाँ पर मार्जिन दिखाई दे रहा है। अगर आप इस ऑब्जेक्ट को मार्जिन के बाहर ले जाते हैं तो आपका जो डॉक्यूमेंट होगा वो यहाँ से इतना कट जाएगा, यानी प्रिंट नहीं होगा। तो आपको ध्यान रखना है जो भी आपको अपना ऑब्जेक्ट रखना है वो इस डॉट डॉट के अंदर ही रखना है, यानी इस मार्जिन के अंदर ही आपको रखना है और उसके बाद ही आपको प्रिंट की कमांड यहाँ पर देनी है। तो इस वाले ऑप्शन को भी मैं यहाँ से कट कर देता हूँ और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर मिलता है डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टीज का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टीज के अंदर लैंग्वेजेस का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आप अपनी फाइल को जो भी यहाँ पर नाम देना चाहें, जो भी लैंग्वेज सेलेक्ट करना चाहें, टाइटल देना चाहें, ऑथर का नाम देना चाहें, कॉपीराइट अगर आप यहाँ पर देना चाहें, अगर आप अपने जो ऑब्जेक्ट को यहाँ पर कॉपीराइट बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप उसके बारे में यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर टेक्स्ट प्रोवाइड कर सकते हैं, नोट्स प्रोवाइड कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर फाइल को सेव कर सकते हैं। इससे होगा क्या कि आपकी जो फाइल है जब भी इस फाइल की कोई भी प्रॉपर्टी चेक करेगा तो वो सभी डिटेल्स उसे यहाँ पर दिखाई देंगी। और सबसे लास्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे लास्ट ऑप्शन हमारा है एग्जिट का, यानी इससे हम अपने प्रोग्राम को यहाँ पर डायरेक्टली बंद कर सकते हैं। इसकी शॉर्टकट की आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑल्ट प्लस एफ फोर है, यानी अगर आप Corel Draw को बंद करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन का यहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो दोस्तों मैं एक बार इसे क्लोज करके आपको दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर जैसे हम इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो हम नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो प्रोग्राम है वो यहाँ से क्लोज हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप Corel Draw के File menus का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।